लबस्कार स्वागत है आप सुभी का दोलुशन समाचार आप देख रहे हैं और बाराबजी की खबरों के साथ मैं हूँ हाजिर कृत का और बुलेटिन की शुरुआत करेंगे और सबसे पहले रुख करेंगे बाराबजी की सुर्खियों का दिली के हैदरबाद हाउस में पीए मोदी और माल्दीव के राश्ट्रपती के बीच दुपक्षिय बैठक जारी कई एहम समझोतों पर होंगे हस्ताक्षर केंद्रे मंत्री शिवरा सिंग चोहान का आरोप हेमंत सोरिन की सरकार जारखंड में करा रही है बांगलादेशी खुसपैट कहा लागू करेंगे एनर्सी राज्य में रोटी, बेटी और अमाटी की रक्षा के मुद्धे पर होगा चुनाव पंजाब में आमाद्मी पार्टी के सांसंजीव अरोडा के चिकानों परेजी की छापे, जमीन घोटाले से जुड़े केस में मनी लॉंडरिंग का आरोप कल होने वाली मदगर्णा को लेका जमु कश्मीर में तरियस रक्षा व्यवस्था हर्याणा में भी कल आएंगे चुनाव के नतीजे और अंतराश्ट्रे खबरों में इस्डाइल साथ अक्ट्यूबर को हुए हमास के हमले की मना रहा है पहली वर्सी नौवव फेस्टिवल इस्थर पर जुटे इस्डाइली तो यह थी बारा बज़े की प्रमुक सुर्खियां और सुर्खियों के बाद अब खबरों में विस्तार से बात करेंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और मालदीव के राष्टपती मुहम्मद मुईच्यू ने हैदराबाद में मुलाकात की हैदरबाद हाउस में मुलाकात की पियम मोद्य और मालदीव के राश्टपती के बीच हो रही इस बैठक के दोरान कई एहम समझोतों का आदान प्रदान होगा साथ ही आपको बता दें कि मालदीव के राश्टपती इस वक्त भारत के पांच दिवसीय दोरे पर है और इसे पहले मालदीव के राश्टपती मुलाद मुलाद के बीच में भारत के पांच दिवसीय दोरे पर है और इस दोरान आज गार्ड ओफ ओर्र के द्वारा अप्चारिक स्वागत उनका किया गया और इसके साथ ही मोहमद मोहिचु ने राजवखाट जाकर राश्ट्रपता महात्मा गांधी की समाधी पर शुद्धा सुमन अर्पित किया है मही केंद्री ग्रह मंत्री अमित शुहा की अध्यक्षता में दिल्ली में इस समय एक एहम बैठक चल रही है दैसल ये बैठक नकसल वाद पर है इस बैठक में नकसल प्रभावित राजव के मुख्य मंत्री और वरिष्ट पुलिस अधिकारियों के पांच केंद्रिय मंत्री भी इस बैठक में शामिल है तो विज्यान भावन में ये बैठक चल रही है जिसमें सीधे तोर पर नकसल वाद को किस तरीके से खतम किया जाए उस पर रणिती और साथी केंद्र सरकार किस तरीके से राज्य सरकार की मदद नकसल वाद को खत्म करने में कर सकती है उसको लेकर ये बैठक की जा रही है साथी दरसल आपको बता दें कि लक्षे रखा गया ये संकल प्रिया गया है मार्च 2026 तक नकसल वाद को पूरी तरह से खत्म करना महीं केंद्रे मंतरी और जार्खंड में बीजेपी के प्रभारी शिवरासिंग चोहान ने कहा कि जार्खंड के लिए भारतिय जंता पार्टी जल्दी विस्तरित संकल्प पत्र आने वाला है उन्होंने कहा कि रोटी, बेटी और माटी इन तीनों की रक्षा करना हमारा संकल्प है शिवरासिंग चोहान ने कहा कि बांगलादेशी घुसपैटियों के कारण जार्खंड की डेमोग्राफी तेजी से बदल रही है बिस्तरित घोष्णा पत्र भारती जन्ता पार्टी का आने वाला है संकल्प पत्र हमारा लेकिन ये चुनाओ केवल किसी को मुखमंत्री बनाने का चुनाओ नहीं है या किसी पार्टी को सत्ता दिलाने का चुनाओ नहीं है यह चुनाओ है जारखंड को बचाने का चुनाओ रोटी, बेटी और माटी इन तीनों की रच्छा करना हमारा संकल्प है बंगला देशी घुसपैठियों के कारण यहां की डेमोग्रफी तेजी से परिवर्तित हो रही है अब आप देख लीजिए, हमारे संथाल परगना में कभी आदिवासी आवादी 44% से ज़्यादा थी घटके 28% रहे गई अगर बाकी आवादी भी देखे तो इन घुसपैठियों के कारण बाकी आवादी हिंदू और बाकी बुरी तरह प्रभावित हुई है साथी आपको बता दे कि शिवरा सिंग चोहान ने आगे कहा कि वोट बैंक के लालच में हेमंत सोरेन की गठबन सरकार घुसपैठियों को संरक्षण दे रही है राज्ये में घुसपैठ ना हूँ इसके लिए हम जार्खन में NRC लागू करेंगे और घुसपैठियों को बाहर निकाला जाएगा घुसपैठ तेजी से जारी है क्योंकि वोट वेंक के लालच में हेमंत सोरेन की सरकार उनको घुसपैठियों को घुसपैठियों का कपना हो और बेटी ये तीनों बचाना ये हमारा संकल्प है और इसके लिए हम जार्खन में NRC लागू करेंगे साथ ही आपको बता दे कि आगामी त्योहारों के मद्दे नजर उत्तर प्रदेश की मुख्य मंतरीयों की आदितिनाथ ने मुख्य सचिफ डीजी पी अपर मुख्य सचिफ गरह मुख्य मंतरीयों की आदितिनाथ ने कहा कि कोई भी व्यक्ति अगर आस्था के साथ खिलवार करेगा महापुरुषों देवी देवता संप्रदाय आदि की आस्था के साथ खिलाफ अभध्यों टिपड़ी करेगा तो उसे कानून के दायरे में लाकर कठोड़ता पूर्वक सजा दिलवाई जाएगी लेकिन सभी मत, मजहब, संप्रदाय के लोगों को एक दूसरे का सम्मान करना होगा साथी मुख्यमंत्रियों की आदितनात ने ये भी कहा कि विरोध के नाम पर अराजकता, तोड़फोर अथ्वा, आगजनी, सुईकार नहीं है जो कोई ऐसा दुस्सा हस करेगा, उसे उसकी कीमत चुकानी होगी मुख्यमंत्रियों ने पुलिस प्रिशासन को नरदेश दिये कि शारदी नवरात्री विजय दश्मी का पर्व, हर्शुलास, शांती और सोहार्द पूर्ण, माहौल के बीच संपन हो ये प्रत्य एक जनपद, प्रत्य एक थाने को सुनिश्चित करना होगा माहौल खराब करने वालों को चन्नित कर कठोर कारवाई करें, कानून के विरुधकारे करने वालों के साथ सक्ती से निप्टें साथ ही महिला सुरक्षा सुनिश्चित करने के नरदेश देते हुए मुख्य मंतरी ने कहा कि भीडबार वाले इलाकों में फुट पेट्रोलिंग और पी एरवी 112 की पेट्रोलिंग तेज की जाए साथ ही नों ने कहा कि महिलाओं बेटियों की सुरक्षा वे सुनिश्चित होनी चाहिए और इसके लिए सभी वे भाग मिलकर काम करें वही केंद्रिय ग्रहा एवं सायकार्ता मंतरी अमित्शोहा ने पीम मोदी को सार्वजनिक जीवन के 23 साल पूरे होने पर बधाई दी है आपको उदादे कि उन्होंने सोचल मीडिय प्लैटफोर्म एक्सपर एक पोस्ट की है जिसमें उन्होंने लिखा कि आज प्रधान मंतरी नरेंत्र मोदी जीवन में मुख्य मंतरी वे प्रधान मंतरी के रूप में 23 वर्ष पूरे हुए है एक विक्ति अपना पूरा जीवन राष्ट्रोहित और जन सिवा को कैसे समर्पित कर सकता है ये 23 वर्ष की साधना उस अधुतिय समर्पन की प्रतीक है ये 23 वर्ष यात्रा सामाजे की जीवन जीने वालों के लिए जीवन तो प्रेड़ना है मेरे लिए ये स्वभागी की बात है कि मैं मोदी जी की इसी यात्रा का साक्षी रहा हूँ मोदी जी ने ये दिखाया कि कैसे गरीब कल्यान, विकास, देश की सुरक्षा वे वैश्विक पहचान को मजबूती देने के कारे समनांतर किये जा सकते है साथी नोंने समस्याओं को टुकडों में देखने की जगा समग्र समाधान का विजन देश के सामने रखा बिना रुके, बिना थके, बिना अपनी परवा किये, देश और देशवास्यों के लिए समर्पित ऐसे राश्टर साधक मोदी जी को सेवा और समर्पड के 23 वर्शपूर्ण करने पर बधाई देता हूँ महिप्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के राजनीतिक जीवन में सक्रियता और सारवजनिक पद को संभालने के 23 साल पूरे हो चुके हैं और इस अफसर पर केंद्रिम मंतरी हर्दीप सिंग पुरी ने सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट साज़ा किया हर्दीप सिंग पुरी ने अपने इस पोस्ट में लिखा कि आज प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी की भारत माता के अथक सेवा और नाकरिकों के प्रती निस्वार्त समर्पन के 23 वडश पूरे हो रहे हैं 23 साल पहले आज ही के दिन सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास के मंतरों के साथ समावेशी विकास ने एक नई परिभाशा हासल की थी जब श्री नरेंद्र मोदी जी ने 2014 में भारत के प्रधान सिवक के रूप में अपनी युगांत कारी यात्वा शु लिखी है और प्रत्यक भारतिये को एक शांदार भविश्य की और भारत की यात्रा में एक हित धारक बनाया है योजनाओं मिशनों पर योजनाओं और विकास के कारिक्रमों के साथ सरकार की नीतियों का अनलाभ अब सीधे लोगों तक पहुच रहा है दो दशकों से अधिक सम प्रधार मंत्री मोदी ने एक भी छुट्टी लिये बिना अथक परिश्ट्रम करते हुए राश्ट्र प्रथम की भावना को मुर्त रूप दिया है। में एक मौलेक परिवर्तन लाया है क्योंकि हम जल्द ही दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थववस्था बनने की और अग्रसर है। बाबा साब अमबेटकर जी का जो भी काम हुए है उसको अगर पहचान दिलाया है तो मोदी जी नहीं पहचान दिलाया है। सामाजिक नियाए और समविदान की रक्षा ये मोदी जी नहीं कराया है। कांग्रेस पार्टी ने समविदान को लगातर प्रहार किया और 1975 में तो समविदान को बिलकुल हत्या कर दिया था। मही केंद्री मंत्री केरिन विजिजू ने राखुल गांधी पर भी कटाक्ष किया और कहा कि वो विदेशी सरजमी में देश की लोगतंतर को नुकसान पहुचाने वाली बात करते हैं। आज राखुल गांधी जैसे लोग जो समविदान को मानते ही नहीं हैं। वो विदेशी ताक्तों के साथ मिल करके भारत विरौदियों के जाल में फज गई और वहां से फिर भारत को नुकसान पहुचाने वाले बात करते हैं। और मोदी जी को हमारे सरकार को बदनाम करते हैं कि हम समवीदान बदल देंगे तो मैं बहुत ही इसको गोर अपत्ती दर्ज करता हूं और कहना चाहता हूं कि समवीदान का रक्षा अगर कोई कर सकता है तो मोदी जी कर सकता है और समवीदान को लोगों को पढ़ाने का काम भी म प्रगातार जारी है वक्त बुलिटर में एक छोड़ी सब्रेक का है आप बने रही है हमारे साथ अब जोलिया हो या लोबिया सफेज चनिया काले चने सब को मज़ेदाल बने सुरक्षा की गारंटी हर चीज में ज़रूरी है चाहे वो मश्किल स्टंट हो या चीफ असल इसलिए ले आईए आयल के ट्रैक्टर ब्रैंड का शिर्बार जो देता है सुन्दी और ट्रिप से सुरक्षा की गारंटी तीन सो नप्बे रुपे महीनए से शुरूर बैटिया घर की रौनक है बैटिया घर सवारती है कि बैटिया पीडिया सजाते है बैटिया घर की बुन्याद कहलादी है बैटियों को सलाम करता है मोंगिय स्टील का बाद्श्ञा और ब्रेक के बाद एक बाद फिर से स्वाकत आप सभी का खबरों में आगे बढ़ेंगे जहां आपको बता दे कि केंद्रिय स्वास्ते मंत्री जगत प्रकाश नड़्डा ने नई दिल्ली में विश्व स्वास्ते संग्ठन के दक्षण पूर्व एशिया शेत्र के 77 में सत्र के उद्खाटन सत्र को संभुदत किया इस अफसर पर उने इस सत्र का अध्यक्ष भी चुना गया है वहीं पूर्व केंद्रिय मंत्री लालो प्रसाद यादव और उनके दोनों बेटे तेज प्रताप यादव और तेजस्वी यादव समेते सभी आरोपियों को जमीन के बदले नौकरी मामले में फिलाल जमानत मिल गई है सभी आरोपियों को अपने अपने पासपोर्ट जमा करने की शर्त और एक एक लाख रुपए के मुचलके पर जमानत मिली है दिली की राउजवन्य कोट ने इस मामले की अगली सुनवाई 25 अक्टूबर को होगी 25 अक्टूबर को आरोप ताई करने पर जुरह से पहले चार्चीट और उसमें जुड़े दस्तावेजों के स्कुरूंटी की कानोनी प्रक्रिया का पालन किया जाएगा वहीं लालू प्रसाद यादव राउजवन्य कोट में अपने बेटों के साथ पहुचे थे आज लालू प्रसाद यादव कोट में वील्चेयर पर पहुचे थे इडी ने मामले में पूरा कारूप पत्र दायर किया था जिसके अधार पर कोट ने सभी को समन भेजा था लालू यादव और उनके परिवार के सदस्यों पर रेलवे में नौकरियों के बदले जमीन की रूप में अवैध लाफ अरजित करने का आरूप है इस मामले में तेज प्रताप यादव पहली बार कोट में आज पेश हुए थे इसके साथ ही दिल्ली हाई कोट में जेयनियो के पूर्फ उच्छात्र नेता उमर खालिद की जमानती आचिका पर सुनवाई टल चुकी है जस्टिस नवीन चावला के अधिक्षता वाली बेंच के आज नहीं बैठने की वज़ा से सुनवाई 25 नवंबर तक के लिए चल गई है आपको बता दें कि उमर खालिद सितंबर 2020 से गैर कानूनी गतिविधी रोकताम अधिनियम यानी UAPA के अंतरगत सलाखों के पीछे हैं उमर खालिद पर आरोप है कि साल 2020 के उत्तर पूर्वी दिल्ली दंगों से संबधित बड़ी साजश में वो शामिल थे उमर खालिद पर दंगों का मास्टर माइंड होने का भी आरोप है साल 2020 में हुए इन दंगों में लगभग 50 लोगों की मौत हुई थी तो वहीं 700 से ज्यादा लोग खायल हुए थे इस मामले में अन्य सहा आरोपियों शरजील इमाम और गुलफिशा फातिमा युनाइट अगेंस्ट हेट के संस्था पग खालिद सैफी और अन्य की जमानती आचकाओ पर भी सुनवाई होगी हर्याना विधानसवा चुनाव के मतों की गिंती के लिए 90 शेत्रों में मतगर्ना केंद्रों बनाए गए हैं कालका और पंचकुला विधानसवा शेत्रों में हुए मतदान के मतों की गिंती पंचकुला में और नारायनगड अंबाला केंट अंबाला सिटी और मुलाना शेत की विधान सफासीटों के मत करना होगी सीची टीवी से सभी स्टॉंग रूम की कड़ी निगरानी इस वक्त रखी जा रही है इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीनों का तीन स्थरिये सुरक्षा में रखा गया है स्टॉंग रूम की सुरक्षा के लिए हर्याणा पुलिस और अर्धिसैनिक बलो को भी तैनात किया गया साथी मतदान के बाद इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन और वीवेपेट मशीनों को स्टॉंग रूम को सील कर दिया गया जिसके बाद में अब इस सील को कल हटाया जाएगा और मत करना शुरू होगी हर्याणा के साथ ही आपको बता दे हैं कि जम्मू कश्मीर में कल विधान सभा चुनाव की मत करना होगी और इसके लिए प्रिशासन की ओर से तरिस्तर ये सुरक्षा की गई है रियासी से कुछ तस्वीरे हमारे साथ पास आईए जिसमें पुलिस और सुरक्षा बलके जवान गाडियों की सघन जाच कर रहे हैं वही मनी लॉंडरिंग मामले में एडी ने आमादमी पार्टी के सांसत संजीव अरोडा के जालंधर इस्तित घर पर चापे मारी की संजीव अरोडा पर गैर कानूनी तरीके से जमीन हासिल करने का आरोप है और इसके साथ ही नामी कारोबारी हेमंद सूद के घर पर भी एडी ने चापे मारी की है दोनों ही जगों पर एडी ने पुलिस बलका इस्तमाल कर घरों वे अन्ये ठिकानों को सील कर दिया है समी कंड़क्टर इंडस्ट्री में हाल ही में उलेखने प्रगते हुई आज भारत का फूकस समी कंड़क्टर जैसी महतपूर्ण तकनीकों को आगे बढ़ाने पर है भारत दुनिया के लिए अगला समी कंड़क्टर हब बनने की ओर बढ़ रहा है चिप मैनिफेक्टरिंग को लेकर देश में इस शेत्र में बड़ा निवेश भी हो रहा है दुनिया भर में सबसे तेजी से बढ़ती प्रमुक अर्थवेवस्था के रूप में भारत आगी बढ़ा है भारत जीडिपी के हिसाब से पाँचवी सबसे बड़ी अर्थवेवस्था है ग्लोबल फिंटेक अड़ोप्रेशन रेट और स्मार्टफोन टेटा खबत में पहले स्थान पर है भारत दुनिया का अगला सेमी कंडेक्टर हब बनने की तरफ तेजी से बढ़ा है क्योंकि देश में इस सेक्टर में बड़ी संख्या में निवेश किया जा रहा है लोकल मैनुफैक्चरिंग के लिए PLI योजनाओं के तहट भारत को 1.25 लाग करोड़ उपे का निवेश मिला है केंद्रे मंत्री अश्वनी वैश्टव ने कहा अमरीका की माइक्रोन टेक्नलोजी 2025 की शिरुआत भारत में चिप का उत्पादन करना शिरू कर देगी वहीं CG Power Semiconductor सुविधा का कंस्ट्रक्शन चल रहा है और Tata की ओर से असम में बनाई जा रही ATMP सुविधा में भी काम तीजी से किया जा रहा है और इसका कंस्ट्रक्शन शिरू हो चुका है भारत में Semiconductor Industry की व्रधे से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन को मस्बूती मिलेगी Semiconductor Industry सभी उद्योगों का आधार है चिप का इस्तेमाल Medical Device, Mobile Phone, Laptop, Car, Truck, Train, TV और अन्ने Electronic उपकर्णों में किया जाता है साथ ही कहा है कि अब तक सरकार की ओर से की गई सबी पहल जसमे Digital India Mission और Telecom India Mission शामिल है उसने सामाने नागरिकों के हाथ में टेकनलोजी लाई है भारत में बहुत जल पांच सेमिकंडक्टर प्लांट लगेंगे ये प्लांट दुनिया भर में Made in India चिप्स की आपूर्ती करेंगे उन्होंने कहा कि भारत Global Innovation Index की रैंकिंग न केवल शेष्ट पर पहुँचने की तयारी कर रहा है बलकि शेष्ट पर बने रहने के लिए भी कड़ी मेहनत कर रहा है रिपोर्ट्स के मताबिक भारत का सेमिकंडक्टर मार्केट 2026 तक 64 अरब डॉलर तक पहुँच सकता है ये 2019 के बाजार मोले से करीब तीन गुना होगा प्रोडक्शन चमताओं को विस्तार करके देश सेमिकंडक्टर शेत्र में एक प्रमुख खिलाडी बननी की ओर बढ़ा है सेविकॉन इंडिया प्रोग्राम और इंडिया सेमिकंडक्टर मिशन ISM जैसी राष्ट्रिये पहल से जहां ग्लोबल बाजार में महत्पोर्ण हिस्तदारी हासिल होगी वहीं इनुवेशन को बढ़ावा मिलेगा रोजगार पैदा करना और टेक्निकल प्रगती की माध्यम से आर्थिक विकास को प्रोचसाहित करने के लिए ये शेत्र मुफीत है इस सेक्टर की प्रगती से बड़ी संख्या में भारत में नौक्रियां भी पैदा होंगी ब्यूरो रिपोर्ट डिटी नियूज और वहीं स्पेस स्टार्ट अप्स को वेंचर फंड के लिए एक हजार गरो रुपए दिये गए हैं आपको बदादे कि ये जान कर देते हुए केंद्रिय मंत्री डॉक्र जितेंद्र सिंग ने कहा कि ये निर्णै मोधी 3.0 के पहले 100 दिनों के भीतर लिया गया जो कि सरकार द्वारा अंतरिक्ष शुषेतर को दी जाने वाली उच्च प्राथमिक्ता का संकेत है उन्होंने बताया कि लगपग चार साल पहले अंतरिक्ष शुषेतर को प्राइवेट सेक्टर के लिए खोलने का नेर्णै लिया गया था इसके परिणाम सरूप अंतरिक्ष शेत्र में बहुत ही कम समय में मात्र एक स्टार्ट अप से दो सो से ज्यादा के स्टार्ट अप तक पहुँचने का अश्चर रेजनक सफरताई किया गया। भारत के कुछ अंतरिक्ष स्टार्ट अप वेश्विक शमतावाले हैं। केंद्रिय मंत्री ने बताया कि अंतरिक्ष शेत्र में सरकार द्वारा सौ फीसदी FDI प्रावधान की अनुमती है और इससे नई पहलों और नई एंतर्परनियोर को बढ़ावा भी मिला है। साथीरों ने कहा कि भारत में स्टार्ट अप की संख्या 2014 में 350 से बढ़कर 1.5 लाग से ज्यादा हो चुकी है। इनमें इस्पेस सेक्टर के कई स्टार्ट अप भी शामिल हैं जो देश की अर्थविवस्था को और मजबूत कर रहे हैं। और चलिए बुलेटर में आगे बढ़ते हैं। बांगलादेश को 21 रन से हराया और ऐसे में इंगलेंड की टीम साउथ अफरीका के खिलाफ टूर्णामेंट में अपनी दूसरी जीत दर्ज करना चाहेगी। और वहीं दूसरी और साउथ अफरीका ने भी अपने अभियान का अगाज जीत के साथ किया। साउथ अफरीका ने पहले मुकाबले में वेस्ट इंडीज को 10 विकट से हराया और ऐसे में साउथ अफरीका की नजरें इंगलेंड को हरा कर टूर्णामेंट में दूसरी जीत दर्ज करने पर होगी। दोनों टीमों के बीच रोमान चक मैच देखने को मिल सकता है। सिम इलेक्ट्रिक पावर कंपनी प्राइवेट लिमिटेट के करमचारी है। पाकिस्तान इस्थत चीनी दूतावास ने इस आतंखवादी हमले की कड़ी निंदा की है। चीन ने अनुरोध किया है कि पाकिस्तानी अधिकारी हमले की अच्छे से जाच करें। अब राधियों को कड़ी सजा दें और पाकिस्तान में चीनी नागरिकों, संस्थानों और परियोजनाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए आवशक कदम उठाए। साथ ही दूतावास ने हमले के म्रतक और घायलों के परिजोनों के प्रती सहनु भूती भी जताई है। ये वो समय था जब हमास के नित्तवाले आतंकवादियों ने पिछले साल 7 अक्टूबर को हमले की शुरूआत में इस्राइल में रॉकेट तागे थे। इस्राइली आंकडों के अनुसार हमास ने लगभग 1200 लोगों को बंधक बना कर गज़ा ले गए। सेना और पुलिस ने कहा कि आज पूरे देश में सुरक्षा बल हाई अलर्ट पर है। वहीं इस्राइल के तीसरे सबसे बड़े शहर हाईफा में हिजबुला ने रॉकेट्स किराए हैं और इस हमले में करीब 10 लोगों के घायल होने की खबर है। हिजबुला ने कहा कि उसने हाइफा के दक्षणी इलाके में एक सेन्य अड़े को मिसाइलों के जरी अपना निशाना बनाया। कहा गया कि अधिकारी और पुलिस बम निरुधक एक्सपर्ट्स कई जगहों पर जाकर रॉकेट्स से निकले मलबे की जाच कर रहे हैं। कुछ इमारतों को काफी नुकसान भी पहुँचा है जिसमें जब रोग मौजूद थे उनको मामूली चोटे आने की भी खबर है। वहीं इस्राइल ने रविवार की दिर रात लेबनान पर कई सारे हवाई हमले किये। यह हमले लेबनान की राज़धानी बेरूत के दक्षडी हिस्से पर किये गए। इस्राइली सेना ने कहा कि उन्होंने हिजबुला के हत्यार भंडारों को अपना निशाना बनाया। अबुलान से सर्विस के मताबिक हिजबुला के इस्राइल पर किये गए रॉकेट हमलों में दस इस्राइली गायल हुए है। इसराइली सिर्णा ने गज़ा के एक अस्पताल पर भी हमला किया। इसराइल का कहना है कि इस अस्पताल से हमास के सद्थ से अपना आप्रेशन चला रहे थे। और इसी के साथ फलाल मेरे साथ इस मिल्टर में तहीं बाकी देशने की तमाम खबर के लिए आप देखते रहे हैं डीडी न्यूस नमस्कार